सेंटेंस होते कितने तरह के हैं इस पे जरा हम लोग बात कर लें। देखिए सेंटेंस, क्योंकि एक सेंटेंस जैसा दिख रहा है तो याद रखिएगा सेंटेंस फाइव टाइप्स के होते हैं। कितने टाइप के? फाइव टाइप्स के होते हैं। एक होता है एसर्टिव, एक होता है इंट्रोगेटिव, एक इंपरेटिव, एक ऑप्टेटिव और एक एक्सक्लामेटरी। एसर्टिव सेंटेंस दो तरह के होते हैं, है ना? जैसे एक अफर्मेटिव होगा और एक निगेटिव होगा। क्या होगा? एक अफर्मेटिव, एक निगेटिव। अफर्मेटिव वो हुआ जैसे आपका my father lives in Delhi, ये अफर्मेटिव हो गया, मेरे पापा दिल्ली में रहते हैं। निगेटिव हो जाएगा my father doesn't live in Delhi, मेरे पापा दिल्ली में नहीं रहते हैं। क्लियर ना? तो निगेटिव। अगर ये टाइप का सेंटेंस हो, अफर्मेटिव हो या निगेटिव हो, तो क्या करते हैं, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटा के उस कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के जगह पे हम लोग दैट लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? दैट लगा देते हैं। बस सिंपल सा बात। जो आज के बाद कोई भी सेंटेंस हो और Direct से इनडायरेक्ट में चेंज करना हो तो सबसे पहला काम करना अगर हो इन कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटाना, तो ये वाला सेंटेंस पे ध्यान देंगे। और अगर ये सेंटेंस अफर्मेटिव है या निगेटिव है तो उस कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के जगह पे दैट लगेगा। बस खत्म कहा। दूसरा दूसरा सेंटेंस होता है इंट्रोगेटिव। ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस भी दो तरह का होता है। एक बिगिंस विद हेल्पिंग वर्ब यानी ऑक्सिलरी वर्ब है ना, and next begins with W H word. Helping verb किसे कहते हैं? जैसे is am are, was were, has have had, do does did से स्टार्ट होने वाला वर्ड हो, है ना, तो उसको हम लोग कहते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस। या what where when why how से स्टार्ट होने वाला वर्ड हो तो उसको भी कहते हैं हम लोग इंट्रोगेटिव सेंटेंस। ओके जी, ये जो डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट होने वाला है उसमें हम लोग कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के जगह पे सेम डब्ल्यू एच वर्ड का यूज करेंगे, बस कुछ नहीं सोचना है। व्हाट है तो what, where तो वेयर, when तो when, why तो why, how तो हाउ, बस एज it उठा के कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के जगह पे। बट अगर ऑक्सिलरी वर्ब से स्टार्ट होने वाला है तो वहां पे हम लोग क्या करेंगे पता है, निन्यानवे परसेंट आप इफ लगाइएगा और कभी इफ ना हो तो वेदर लगाइएगा। क्लियर ना? कहां? कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के जगह। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस आ जाता है आप लोग के सामने इंपरेटिव सेंटेंस। इंपरेटिव सेंटेंस कहते हैं ऑर्डर, कमांड, रिक्वेस्ट का बात हो तो, है ना, कम here, go there, है ना, please give me a glass of water. तो ये क्या है ना, इंपरेटिव सेंटेंस है। और इंपरेटिव सेंटेंस में कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के जगह पे हम लोग टू का यूज करते हैं। ओके, तो इंपरेटिव सेंटेंस में कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह पे क्या यूज करते हैं, टू का। नेक्स्ट नेक्स्ट होता है ऑप्टेटिव सेंटेंस। ऑप्टेटिव सेंटेंस जैसे आपका विश, कर्स, है ना, ये सब का बात हो, ब्लेस का बात हो, तो हम लोग कहते हैं ऑप्टेटिव सेंटेंस। और ऑप्टेटिव सेंटेंस में हम लोग कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के जगह पे दैट लगाते हैं। यस, ऑप्टेटिव सेंटेंस में कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के जगह पे दैट लगाते हैं। ओके, बात समझ में आया? यस। एक है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, बहुत अच्छे से सबके बारे में हम लोग समझेंगे, बस अभी तो कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाना सीख रहे हैं। आप लोग प्रैक्टिस भी करवाएंगे, हल्के में नहीं छोड़ेंगे, यूं नहीं, जो भी चीज बताएंगे पढ़ाएंगे प्रैक्टिकली वे में, बट साथ ही साथ प्रैक्टिस भी, जो आपके दिमाग में घुसा या बस देख रहे हैं, देखना नहीं है, लिखना है, है ना। आइए, तो क्या है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस होता वो है जो सडन फीलिंग वाला बात हो, ओह, आह, औच, हुर्रा, ये सब वाला बात होता है, उसको कहते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। और इस वाले सेंटेंस में भी कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के जगह पे दैट का यूज करते हैं। आया बस समझ में? बस ये चीज होता है। तो हम अब आप लोग से उम्मीद कर सकते हैं जो आप लोग को कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को रिमूव करना आ गया। तो चले बात करें, बताइएगा ना। अच्छा, आपके सामने है Ram said comma inverted comma I saw him. बोलिए, इस कॉमा कुछ नहीं है, हमको ये Direct को इनडायरेक्ट में नहीं चेंज करना है, नहीं, जितना बताएंगे उतने पूछेंगे। बस ये आप बताइए जो इस कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के जगह पे क्या लगाना चाहते हैं आप, ये बताइए, इस कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह पे क्या लगाना चाहते हैं।
बस। तो ये जो है I saw him, मैंने उसे देखा, और मैंने उसे देखा तो ये सेंटेंस असर्टिव है, सिंपल सा बात है। तो यहां पे हम लोग क्या लगाएंगे जी, दैट लगाएंगे। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट सेंटेंस है he said to me what is your name. He said to me what is your name, है ना। यहां पे व्हाट से स्टार्ट है, व्हाट से स्टार्ट है मतलब ये सेंटेंस इंट्रोगेटिव है, और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में बोले थे अगर डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट है तो सेम डब्ल्यू एच मतलब इस कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के जगह पे लिखना होगा डब्ल्यू एच वर्ड, यानी व्हाट तो व्हाट, बात खत्म, टेंशन वेंशन लेना नहीं है। सेम डब्ल्यू एच, what तो what, where तो वेयर, when तो when, why तो why, how तो हाउ, खत्म कहानी। नेक्स्ट नेक्स्ट आप लोग के सामने आ गया, बोले my mother said to me, my mother said to me, मेरी मम्मी मुझसे कहती है शट the door, gate बंद करो बचवा। बोलिए mummy said to me shut the door, ये क्या है? ऑर्डर कमांड रिक्वेस्ट का बात है, नहीं ऑर्डर देगी मम्मी, है ना, गेट बंद करो, है ना। Order command request imperative sentence में होता है। तो हम लोग इस कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के जगह पे क्या लगाएंगे इस सेंटेंस में? टू लगाएंगे। बोलिए बात समझ रहे हैं ना? नेक्स्ट नेक्स्ट सेंटेंस आप लोग के सामने है, बोल रहा है he said to me are you a student. क्या क्या? He said to me are you a student, है ना। स्टूडेंट क्या करेंगे? स्टार्ट है अपना हेल्पिंग वर्ब से, एक्सिलरी वर्ब से स्टार्ट है, और जो एक्सिलरी वर्ब से स्टार्ट होता है लेता क्या है? मोस्टली if लेता है। तो आप लोग यहां पे क्या लगा सकते हैं कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह पे? यस, if लगाएंगे। उम्मीद है ये बात आप लोग को समझ में आ गया होगा, क्लियर ना?